दोस्तों RCB के खिलाब गुजरात की सर्मनाखार के बाद गुजरात हुई प्ले आप की विरेश से बाहर तो रोपड़े सुभमन गिल लेकिन फिर विराट कोली और अनुसका सर्मा ने गिल के लिए किया है साजिस्टर जिसे देख आज आप किंग कोली को दिल से सलाम कर जाओ गे दोस्तों गुजरात और RCB के वीच खेले गे मुकाबले में RCB ने टोस्ट जीत कर गेंदबाजी चुनी और उनका या फैसला बहुत ही सही सावित हुआ क्योंकि इस मुकाबले में RCB के गेंदबाजों ने आज गुजरात के किसी भी बल्लेवाज को सेट होने का मुका तक नहीं दिया सुमन गिल साइस सुदरसन समेथ पांच बल्लेवाज तो दहाई कांग तक नहीं छुपाए और आज गुजरात की टीम महाज 147 रन ही बना पाई लेकिन जब इस टारगेट को चेंज करने बिराट को ली और फाप डुपेलिस मेदान में आये तो उन्होंने अपने बल्ले से तूफान मचा दिया आज इन दोनों बल्लेवाजों ने महाज 6 ओवर में ही टीम के स्कोर को 90 रन के पार पहुचा दिया हाला कि एक समय मुकाबला थोड़ा सा गुजरात के पच्छ में चला गया था लेकिन अंत में आरसीबी ने 6 ओवर में सेस रहते ही 4 विकर से मुकाबला जीथ लिया हाला कि इस जीश से आरसीबी के कुछ ज़्यादा पाइदा नहीं हुआ क्योंकि आरसीबी पहले ही प्लेवाजों की रेज से बाहर हो गई है लेकिन इस हार से गुजरात की टीम का प्लेवाजों में कौलिफाई करना मुस्किल हो गया है और इसी बाहर से हार के बाद सुम्मन गिल बेहत भाउग थे वो अपनी टीम के ही इस खराब प्रदरसन से भी काफी निराज थे उनके चेहरे पर इस हार का दुख साब दिग रहा था उनकी आखें नम थी लेकिन दोस्तों तभी सुम्मन गिल को भाउग देखकर बिराट कोली उनके पास आते हैं और किंग कोली गिल से बात करके उनका होसला बढ़ाते हैं जैसा कि आप इन तस्वीरों में भी देख सकते हैं बिराट कोली के इस जिस्टे ने सभी का दिल जीत लिया लेकिन दोस्तों आप गुजरात की इसार की बड़ी वज़े क्या मानते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा